प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना एक ऐसी योजना बनाई गई थी जो योजना गांव को शहर के साथ जोड़ने का काम करती थी, लेकिन उस योजना का ग्राउंड पे क्या हालात है वो आपको स्ट्रेट लाइन आज आपको दिखाएगा। नमस्कार दर्शकों, स्वागत है आपका the straight line में और मैं हूं आपके साथ मोहित कोतवाल। इस समय हम बुटला पंचायत में हैं और पिछले कुछ दिनों से स्ट्रेट लाइन 4-5 पंचायतों की यहां पर भ्रमण कर रहा है। और अगर बात करें पंचायतों में आने के लिए तो सबसे पहला अहम हिस्सा कनेक्टिविटी रोड होता है। और जब हमने इस रोड का भ्रमण किया, इस रोड से होते हुए जब हम इन 5 पंचायतों में गए तो इस रोड ने हमारे अंजर पंजर ढीले कर दिए। अभी आप मेरे बैकग्राउंड में देख पा रहे हैं प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना के क्या हालात हैं। मैं अपने सहयोगी से गुजारिश करता हूं कि आपको दिखाने की कोशिश करें। और ये खड्डे ये सिर्फ इतने इतने से ही नहीं है, ये अगर आप इस रोड की बात करें तो ये पीछे तक इस रोड के यही खस्ता हालत है। ये रोड सरतंगल से पंचायत से होते हुए सेहेड़ी गांव से गुजरता हुआ और निचले भेजा से होते हुए ये शरीखी तक जाता है। और इस रोड के साथ में 5 पंचायतों के लोग रहते हैं। और उन 5 पंचायतों की अगर हम बात करें, उन 5 पंचायतों में सबसे पहली पंचायत हमारी सरतंगल पंचायत, बुटला पंचायत, भेजा पंचायत, कटियाड़ा पंचायत और थनाला पंचायत। 5 पंचायतों के लोग इस रोड से रोज सुबह शाम आना जाना करते हैं। और आप अंदाजा लगाइए कि वो लोग इस रोड पे चल के उनके क्या हाल हुए होंगे। इन लोगों ने, कुछ लोगों ने लोनों पे गाड़ियां ली। मुझे लगता है कि 90% लोग लोनों पे ही गाड़ियां लेते हैं और अपनी किस्तें भरते भरते उनके गोडे घिस जाते हैं। लेकिन उन गाड़ियां एक एक साल पुरानी गाड़ियां ऐसी लगती हैं कि 10-10 साल पुरानी हो गई हैं इस रोड की वजह से। जैसे कि मैंने आपको कहा कि जब हम यहां से गुजरे तो हमारे भी वही हाल हुए। दर्शकों, ऐसा कहा जा रहा है कि इस रोड का 1 किलोमीटर तक का टेंडर निकला, यानी कि सरतंगल से लेके मुशदेव नाले तक, लेकिन रोड की जो ज्यादा खस्ता हालत है वो मुशदेव नाले से पीछे ही है। मैं पूछना चाहता हूं उन कंसर्न उच्च अधिकारियों से जो इसको देखते हैं, क्या उनकी आंखों पे पट्टियां लगी हैं? क्या वो उनके ध्यान में इस रोड का कोई, उनके ध्यान में ये रोड कभी नहीं आई कि एक पंचायत थनाला है, एक भेजा, एक कटियाड़ा, और उनके रोड की खस्ता हालत क्या है? मैं पूछना चाहता हूं उन लोगों को, मैं पूछना चाहता हूं उन उच्च अधिकारियों को, जो प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना को देखते हैं, वो क्या देख रहे हैं? क्या इन 5 पंचायतों के लोग हिंदुस्तान में नहीं रहते? क्या इनका हक नहीं है कि वो इस रोड को देखें? वो अच्छी रोड पे, एक अच्छे साफ रोड पे सुबह शाम आए और जाएं। अगर आप बात करें मरीजों की जो बीमार हैं, अगर आप बात करें गर्भवती महिला की, अगर आप बात करें कोई भी हॉस्पिटल की तरफ जा रहा है, अगर वो 50% बीमार है तो 100% बीमार आपको ये रोड उसको कर देगी, क्योंकि आप देख पा रहे हैं इसके हालात। ये सिर्फ यहीं पर नहीं है, मैं आपको इस रोड की पूरी खस्ता हालत इस पूरी वीडियो के माध्यम से दिखाने की कोशिश करूंगा। ये कोई हमने एक ये पॉइंट नहीं पकड़ा है, ये पूरी की पूरी रोड सरतेंगल से लेते हुए कटियाड़ा तक यही हाल है इस रोड के। ऐसा कहा जाता है, बड़े बड़े वादे किए जाते हैं कि हमने सड़कों का जाल बिछा दिया है, लेकिन वो सड़कों का जाल किस हालात में है वो आप देख पा रहे हैं। अब नेशनल कॉन्फ्रेंस की सरकार बनी है, भारतीय जनता पार्टी के यहाँ के प्रत्याशी दिलीप सिंह परिहार जी जीत चुके हैं। अब इन 5 पंचायतों के लोगों को मुझे लगता है कि काफी उम्मीदें उनके साथ होंगी कि इस रोड का काम जल्दी से जल्दी किया जाए और ये लोग भी एक अच्छी सड़क पर, एक साफ सुथरी सड़क पर चलें। आप अगर ड्रेन की बात करें, इसकी पीछे आप ड्रेन देखिए, पूरा मुझे लगता है कि पूरा आधा अधूरा काम है ये। आप रोड अगर देखें तो मुझे लगता है कि 6 फीट होगा इसका पूरा, 6 से 7 फीट का, जिसमें कि अगर एक गाड़ी आए तो दूसरी गाड़ी को कच्चे के ऊपर से जाना पड़ेगा। क्या प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना जो थी वो सिर्फ इतनी सी थी कि जिसमें सिर्फ एक गाड़ी जाए? और आप देख पा रहे हैं कि काफी जगह है, इस तरफ भी, इस तरफ, और एक बिल्कुल थोड़ी सी जगह लेकर एक गाड़ी के चलने के, लेकिन जितनी सी जगह ये ली गई है कम से कम इसको तो मेंटेन करना उन उच्च अधिकारियों का, जो कंसर्न उच्च अधिकारी हैं, उनका फर्ज, उनका धर्म बनता है। दर्शकों, आप कमेंट करके बताइएगा कि आपका गांव, आपका शहर, आपके मोहल्ले की तरफ जो रोड जाता है, जो सड़क जाती है, क्या उसके भी यही खस्ता हालत है?
बातें तो बहुत बहुत की जाती हैं, लेकिन ग्राउंड पे जब आप उतरते हैं, ग्राउंड पे जब आप ये हालात देखते हैं तो आप दर्शकों हैरान हो जाते हैं। मुझे तो तरस आता है इन 5 पंचायत के लोगों पर कि वो पिछले 6 से 7 सालों से इस रोड पे चल रहे हैं, जिसमें इतने इतने खड्डे हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता। वो आप वीडियो के माध्यम से जरूर देख पाएंगे। अभी आप देख रहे हैं गाड़ी आ रही पीछे, किस प्रकार से ये गाड़ी आएगी, आपको आवाजें आ रही होंगी कि कैसे ये चल रही, कैसे अपने अपने ड्राइवर अपनी गाड़ी को कैसे बचा बचा कर चला रहा है, देख पा रहे हैं आप। आप बड़ी से बड़ी गाड़ी की बात करें या छोटी गाड़ी की बात करें या आम जनता की बात करें, जनता परेशान है और इसके ऊपर ध्यान देना पड़ेगा उन कंसर्न अधिकारियों को, और आने वाले जो सरकार आई है उसको भी इसके ऊपर ध्यान देना है, और जिनको इस जनता ने चुना है उन्होंने भी इसके ऊपर ध्यान देना है। देखते हैं अब कितने जल्दी इसका काम होता है।